नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल पर जहां पर आपको स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट न्यूज़ मिलती रहती है। तो आज हम एक पीएसयू सेक्टर के स्टॉक की बात करने जा रहे हैं। हंड्रेड रुपीज़ के आसपास उसका शेयर प्राइस है और यहाँ पर देखेंगे फिलहाल तेज़ी का कारण क्या है एंड पूरे कोविड सेशन में यानी प्री कोविड लेवल क्या थे एंड अब तक कितना रिकवर हुआ है और लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टस क्या है, चार्ट्स पर क्या लेवल्स दिखाई दे रहे हैं। तो आज ये सब डिस्कस करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं बोलना चाहूँगा, जो लोग चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट न्यूज़ एनालिसिस मिलता रहे। जो टाइटल में आपने देख लिया होगा, हम आईओसी इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन की बात करने जा रहे हैं। 99.20 पर है शेयर, आज 4.75% की तेज़ी है। अगर वन ईयर का चार्ट देखें तो आप देखें स्टॉक एक तरीके से प्रॉफिट ज़रूर दिया है, जहां पर काफ़ी चौपी रहता है, हाई बनाकर दोबारा से प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है। एंड आप जानते हैं पीएसयू स्टॉक जो है वो नॉर्मल कंपनी से प्राइवेट कंपनी से थोड़ा अलग तरीके से बिहेव करते हैं। एंड यहाँ पर लॉन्ग टर्म साइकिल्स होती हैं पीएसयू स्टॉक में, ज़्यादातर आप देखेंगे तो कमोडिटी स्टॉक में ऐसा देखने को मिलता है। एंड फिलहाल आईओसी की बात करें तो आज तो तेज़ी दी है। फाइव ईयर का चार्ट देखें तो यहाँ पर आप समझ पाएंगे कुछ और पर्सपेक्टिव दिखाई दे रहा है। कोविड क्रैश से पहले लगभग अक्टूबर में हाई बनाया था डेढ़ सौ रुपये के आसपास एंड फरवरी जनवरी की बात करें तो वहाँ पर भी सौ रुपये के ऊपर था स्टॉक, एक सौ बीस के आसपास एंड गिरकर आ गया था लगभग सत्तर रुपये पर। तो देख सकते हैं आपकी पीछे लगाड़ रहा है निफ्टी के मुकाबले आप देखें तो यहाँ पर स्टॉक ने अपने प्रीवियस हाइज को टेस्ट नहीं किया है, यानी ओवरऑल मार्केट को अंडर परफॉर्म किया और हाल ही में एंड में अब तेजी देने लगा है। और आईओसी नहीं, आप देख सकते हैं काफ़ी स्टॉक्स पीएसयू सेक्टर के आपको कुछ दिनों से तेज़ी दिखाते मिलेंगे। मैक्सिमम टाइम फ्रेम की बात करें तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि क्यों बात कर रहे थे हम कि इनकी साइकिल रहती है, क्यों चौपी चार्ट रहता है, क्योंकि कुछ मार्केट साइकिल्स आते हैं जहाँ पर न्यू हाई बनाते हैं एंड अगेन पूरा हाई पूरा गेन गिव अप कर देते हैं। आप यहाँ भी देख सकते हैं 2013 से नेक्स्ट साइकिल आई लगभग 2017 तक की, ज़बरदस्त मल्टीबैगर रहा और फिर देखते हैं आप टू डिजिट पर आ गया था स्टॉक। तो क्या यहाँ पर नई साइकिल शुरू है एंड अगर शुरू भी है तो उससे पहले हमें कौन से लेवल्स पर ध्यान देना, ऊपर कौन सी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। तो उससे पहले देखते हैं तेजी के क्या रीजन रहे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आईओसी, बीपीसीएल, एचपीसीएल शेयर सब में तेजी आई, वो रीजन है फ्यूल प्राइस हाइक। तो लास्ट ईयर भी काफ़ी चर्चा में रहा था जहाँ पर लगातार फ्यूल प्राइस हाइक हो रहे थे और यहाँ पर अब दोबारा से ऐसा कुछ देखने को मिल रहा है जिससे इन शेयर्स के रेवेन्यू पर अच्छा असर पड़ सकता है। तो देख सकते हैं आप share of oil marketing companies OMCs लगभग दो परसेंट तक, कुछ तो चार परसेंट तक बढ़ते दिखाई दिए जब पेट्रोल एंड डीजल के प्राइसेस हाइक हुए हैं मंडे को, यानी आज के दिन दो दिनों की रुकावट के बाद, यानी आज ही नहीं कई दिनों से प्राइस हाइक चल रहे हैं अलग अलग स्टेट्स में और यहाँ पर दो दिन रुकने के बाद आज फिर से हाइक होता दिखा है। आप जानते हैं क्रूड ऑयल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है ऑयल कंपनीज के लिए, उसके प्राइजेस इन कंपनीज के मार्जिन्स को डिसाइड करते हैं एंड ओवरऑल क्रूड ऑयल भी एक अच्छा इंडिकेटर है इकोनॉमी का। संडे के मुकाबले पेट्रोल 23 से 26 पैसे कॉस्टलियर हो गया और जबकि डीजल 31 से 30 पैसे के आसपास एक इंक्रीज देखने को मिला है डीजल प्राइस में। लेकिन आप ये भी ध्यान रखिए कि फिलहाल लॉकडाउन सिचुएशन है काफ़ी कंट्री में, तो हो सकता है कि Q one F Y twenty two में थोड़े कम रेवेन्यूज हो इन कंपनी के, जैसे कि लास्ट ईयर हमें इंपैक्ट दिखा था। हालांकि इस बार लॉकडाउन लास्ट टाइम जैसे सीवियर नहीं है, कुछ जगह सिर्फ नाइट कर्फ्यू है एंड लास्ट टाइम जैसा हमें सीवियर लॉकडाउन नहीं दिखाई दे रहा है, तो उतना इंपैक्ट होने की हमें अभी अनुमान नहीं है। एंड कंपनी की बात करें तो आप देख सकते हैं कि फिलहाल जब लॉकडाउन खुला था, लॉकडाउन वन की बात कर रहे हैं, तो वहाँ पे हमें रिकवरी देखने को मिली थी। आगे हम परफॉर्मेंस भी देखेंगे और लॉन्ग टर्म की कंपनी की। स्टेट वाइज बात करें तो देखिए पेट्रोल प्राइसेस 26 पैसे दिल्ली में इंक्रीज हुए हैं फ्रॉम 91.27 टू 91.53, तो ऑलरेडी हाई प्राइस है। पिछली बार तो हमें 100 के ऊपर भी देखने को मिला था लास्ट टाइम कुछ स्टेट्स में। और यहाँ पर 33 पैसे इंक्रीज हो गया है डीजल 81.73 पर लीटर से 82.06 पर लीटर। और मुंबई की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर पेट्रोल प्राइसेस 97.86 पर लीटर है, वाइल डीजल एट 89.17 पर लीटर। तो फ्यूल प्राइसेस आप जानते हैं स्टेट टू स्टेट डिफर होते हैं। वहाँ पर जो लोकल टैक्सेस हैं जैसे वैल्यू एडेड टैक्स और फ्रेट चार्जेस को मिला के अलग अलग स्टेट अपने प्राइसेस सामने लाती है। और दूसरी इंपॉर्टेंट खबर आ रही है क्रूड प्राइसेस, यानी क्रूड ऑयल के प्राइसेस इंक्रीज हुए हैं। तो ये भी रीज़न हो सकता है प्राइसेस को हाइक करने का, क्योंकि आज एक खबर आ रही है कि साइबर अटैक हुआ है जहाँ पर यूएस की जो पाइपलाइन है, सप्लाई पाइपलाइन है फ्यूल की, वहाँ पर अटैक हुआ है, जिससे उस पर इम्पैक्ट पड़ा, यानी सप्लाई पर थोड़ा इम्पैक्ट पड़ सकता है। और यही सब जो न्यूज़ होती है ये ड्राइव करती हैं क्रूड ऑयल के प्राइसेस को, इसका सीधा असर आपको ऑयल कंपनीज पर देखने को मिलता है। आईओसी की बात करें तो यहाँ आप देख सकते हैं कंपनी की बोर्ड मीटिंग 18 मई 2021 को शेड्यूल्ड है। एंड यहाँ पर कंपनी डिविडेंड के बारे में बता सकती है, रिजल्ट सामने लाएगी। एंड डिविडेंड के बारे में बात करें तो फिलहाल फाइव डिविडेंड आएगा, लॉन्ग टर्म के लिए ज़बरदस्त डिविडेंड देने वाली कंपनी है। आप अगर 2021 की ही बात करें तो यहाँ आप देख सकते हैं कि दो बार ऑलरेडी डिविडेंड दे चुकी है, एक बार तीन रुपये का एंड एक बार साढ़े सात रुपये का। तो लगभग नब्बे सौ रुपये के शेयर पर आपको टेन रुपीज़ से ऊपर का डिविडेंड अभी मिल चुका है पिछले दो से तीन महीने में। अगर आप 2021 की बात करें तो यहाँ पर डिविडेंड इनकम काफ़ी अच्छी हो जाती है। एंड ये भी रीज़न होता है जो स्टॉक्स अच्छी डिविडेंड देते हैं वहाँ पर वो अपनी कंपनी की ग्रोथ की जगह इन्वेस्टर्स को पैसा देते हैं, जिसकी वजह से स्टॉक प्राइसेस नीचे रहते हैं। ऐसा एग्जांपल आपको प्राइवेट कंपनीज में आईटीसी देखने को मिल जाएगा। 2020 की बात करें तो यहाँ पर आप देखिए एक बार डिविडेंड दिया था 4.25 रुपीज़ का, 2019 में दो बार, 2018 में आप देख सकते हैं 6.752 एंड एक बार बड़ा डिविडेंड 19 रुपीज़ का भी देखने को मिला था। और वहाँ पर शेयर प्राइस अलग था, उस समय ऊंचाइयों पर चलता था आजकल के प्राइसेस से। तो ये आप रीज़न देख सकते हैं पहले ज़्यादा डिविडेंड क्यों। तो कह सकते हैं कि डिविडेंड देने में कंपनी ज़बरदस्त है, 190% भी डिविडेंड दिया हुआ है, तो इस साल भी ज़बरदस्त डिविडेंड देखने को मिला है। तो अगर आप डिविडेंड की नज़र से देखने कोई कंपनी कोई ढूंढ रहे हैं जहाँ पर प्राइसेस अभी लो है, यानी नीचे का रिस्क थोड़ा कम है, तो ये अच्छी कंपनी हो सकती है। लेकिन ध्यान रखिए कि अभी लेवल्स पर आना बाकी है, तो हम बाद में बात करेंगे। लॉन्ग टर्म रिजल्ट देखे जाए तो आप जानते हैं ऑयल डिमांड कितनी ज़्यादा है, आईओसी कितनी बड़ी कंपनी है जिससे आपको लाखों करोड़ में कंपनी के जो सेल्स हैं आती दिखेंगी। 2010 में 3 लाख करोड़ के ऊपर की सेल्स आती थी, अब धीरे धीरे बढ़कर आप देखिए 2019 तक 5 लाख करोड़ तक पहुंची। And 2020 and till this month फिर डाउन आई है, क्योंकि आप जानते हैं कोविड इम्पैक्ट three lakh seventy two thousand crore till this month है।
कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट अच्छा लाती है, जहाँ पर लगभग 2018 तक बहुत ही तेज़ी से कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ा था चालीस हज़ार करोड़ तक, पर फिर अगले दो साल डाउन हुआ है, वहीं से आपको कंपनी के शेयर्स भी डाउन होते दिखे हैं। जो हम बात कर रहे थे कि साइकिल चलती है इन कंपनी में, पहले भी आप देख सकते हैं जोरों से बढ़े थे कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट अठारह हज़ार करोड़ तक, तीन साल बाद कंपनी उस नंबर को क्रॉस करने में कामयाब हुई। तो ये बात आप ज़रूर ध्यान रखिए, crude prices and oil prices in company के रेवेन्यूज का इन ऑपरेटिंग प्रॉफिट को डिफाइन करते हैं। यहाँ पर अगर आप देखें नेट प्रॉफिट तो टिल दिस मंथ 7869 करोड़ है, मार्च 2020 ईयर एंडेड में 1313 करोड़ था सिर्फ। तो यहाँ से एक बड़ा झटका मिला कंपनी को, जिसकी वजह से शेयर प्राइसेस भी नीचे आ गए थे। हाईएस्ट आप देखें तो इक्कीस हज़ार करोड़ था, तो फिलहाल हाईएस्ट नंबर छूना अभी बहुत दूर है, यहाँ पर कुछ समय और लग सकता है। तो बैलेंस शीट की बात करें तो एक पॉजिटिव बात दिखाई दे रही है कि जो कंपनी के बोरोइंग्स थी एक लाख सोलह हज़ार करोड़ थी मार्च 2020 में, कम करके सितंबर 2020 तक 83,000 करोड़ की है। जो पहले आप देख सकते हैं लगभग ये नंबर दिखाई देता था, तो लगभग पचास हज़ार करोड़ के आसपास कंपनी का जो बोरोइंग्स थी वो बढ़कर एक लाख सोलह हज़ार करोड़ हुई एंड सितंबर 2020 तक फिर कम की है 83,000 करोड़। रिजर्व्स तो अच्छे खासे प्रेजेंट है कंपनी के पास 93,000 करोड़ के। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखा जाए तो प्रमोटर्स के पास 51.50% है। प्रमोटर्स में आप देख सकते हैं of course government of India. FIIs की बात करें तो 5.81% जो स्लाइटली डाउन है, लगातार डाउन हो रहा है आप अगर जून 2019 से देखें तो। डीआईएस की बात करें तो 12.98 मार्च 2021 क्वार्टर में इन्होंने भी अपनी हिस्सेदारी कम की है। एंड लॉन्ग टर्म की बात करें तो लगभग 13% के आसपास मेंटेन रहती थी, अब भी लगभग 12.98 यानी 13% के आसपास दिखाई दे रही है। चलिए लिए हमने कंपनी का ओवरव्यू, अब देखते हैं कि इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या है। तो फिलहाल वीकली चार्ट है, यहाँ पर हर कैंडल वीक का डेटा दिखा रही है, तो लॉन्ग टर्म का चार्ट देख रहे हैं हम लगभग 1999 से लेकर अब तक का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि काफ़ी समय पेशेंट रहना पड़ता है स्टॉक्स में, क्योंकि बहुत लंबी साइकिल तक इस साइडवेज मोमेंट देते हैं। जैसे इस बार आपने देखा कि मार्केट लगातार चढ़ता गया एंड ये स्टॉक्स अब लेट रैली दे रहे हैं। तो फिलहाल स्टॉक है यहाँ पर आप देख सकते हैं 99 पर। तो ऊपर की तरफ जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंसेज हो सकते हैं आने वाले दिनों में वो आप देख सकते हैं, जो अगले टारगेट भी हो सकते हैं अगर ये तेज़ी जारी रही। तो आप देखिए लगभग ये रेंज 112 से लेकर 117 राइट साइड में आप देख रहे होंगे। तो यहाँ पर जो प्रीवियस हाइज बनाए हैं कंपनी ने कुछ महीने पहले, अगर उनको ब्रेक करने में कामयाब रहता है तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि 113, 117 इन लेवल्स तक जा सकती है कंपनी। इसको अगर हम जूम करें तो यहाँ पर अब आप समझ पाएंगे कि स्टॉक ने एक बढ़िया बॉटम बनाया एंड ये एक इंपॉर्टेंट लेवल क्यों है। तो जो पहले बेयर मार्केट था लगभग 2017 से चल रहा था, अगर इससे आप एक तरीके की ट्रेंड लाइन बनाएं तो वहाँ भी आप देखकर समझ रहे होंगे कि ये ट्रेंड लाइन एग्जैक्टली इस लेवल पर आकर मीट करेगी। तो यानी यहाँ पर कॉन्फ्लुएंस हो रहा है एक स्लोपिंग ट्रेंड लाइन का एक हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस का, जो पहले एक सपोर्ट हुआ करता था। देख सकते हैं आप 2019 में भी आखिरी उम्मीद थी स्टॉक की, यहाँ से बाउंस किया, पर इसी ट्रेंड लाइन से एक तरीके का रेजिस्टेंस लिया। एंड वहाँ पर अब आप देख सकते हैं कि अब इसकी तरफ धीरे धीरे बढ़ने को तैयार हो रहा है स्टॉक। तो अगर नीचे के लेवल सिक्योर है, नीचे का स्टॉप लॉस तो अब काफ़ी डीप हो गया, तो नई एंट्री के लिए आपका रिस्क काफ़ी रहेगा। जो पहले से बने हुए हैं लोग जिन्होंने इन डिप्स पर बाई किया था ऑलरेडी प्रॉफिट में होंगे। तो आपकी नज़र लगभग पहले तो प्रीवियस हाइज जो 103 104 के थे, और अगर वो ब्रेक होता है तो आपको 112 115 ये लेवल्स आते दिख सकते हैं। तो यहाँ पर आप नज़र टिकाए रखिए एंड एक बार यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग करना सही रहेगा। उसके बाद कैसी मोमेंटम रहती है स्टॉक्स में, मार्केट कैसा रहता है, जो अभी भी साइडवे चल रहा है, देख सकते हैं आप पंद्रह हज़ार के लेवल क्रॉस करते नहीं दिखा है हमें। तो काफ़ी फैक्टर्स हैं, क्रूड ऑयल काफ़ी हाई प्राइस पर चल रहा है, क्या टॉप बन चुका है क्रूड ऑयल का, या फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक और तरीके की क्रूड ऑयल में तेज़ी जारी रहती है जिनसे ऑयल प्राइसेस इफेक्ट होंगे। तो ऑयल कंपनीज के लिए आपको काफ़ी चीज़ें एसेस करनी पड़ती हैं। फिलहाल हमने देखा कि बुलिश है स्टॉक शॉर्ट टर्म के लिए एंड यहाँ पर ऊपर के लेवल्स आ सकते हैं। और यहाँ पर आप ये चैनल भी देख रहे हैं, एक तरीके का आप कॉन्ट्रैक्टिंग चैनल बोल सकते हैं इसको, जो बनता दिखाई दे रहा है। तो ये लेवल अच्छे खासा इंपॉर्टेंट होने वाला है स्टॉक के लिए। तो ये थी दोस्तों आईओसी से related latest news and analysis. Video पसंद आए तो लाइक कीजिए और ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।